राजस्थान और हमान्चल के पूरु राज्यपाल भारती जन्ता पार्टी परिवार के बरिष्ट सदस्य मान्य कल्यान सिंग्जी हमारे बीच में नहीं रहे दिगत दो महा से मान्य कल्यान सिंग्जी अस्वस्त थे उनका उपचार चलना था आज रात्री में सवा नो बजे उन्होंने अंतिम सांस ली है हम सब दुखी है उतरप्रदेश के अंदर मुख्यमंत्री की रूप में एक जन्नेता की रूप में उन्होंने सासन में सुचता दर्ड़ता मुल्यों और आदर्सों के प्रती अपने कारकाल के दोरान जो आदस्त प्रस्तुत किये थे वो आज ही मानक बने हुए हैं से राम जन्भूमी मंदिर आंदोलन के वे गणी नीता थे मर्यादा प्रसोतम भगवान स्री राम के इस पावन अस्थल पर भब्वे राम मंदिर के निर्मान का कारे आगे बढ़े इसके लिए आउ सकता पड़ी तो सत्ता छोड़ने में भी उन्हें कोई संकूच नहीं हुई 26 संबर 1992 को विवादी धाचा गिरने के बाद सत्ता छोड़ने और इस बाद की नैथिक जिम्मेदारी लेते भे पनौने तत्काल मुख्यमंत्री पत से स्थिपा दिया था मान्य कल्यान सिंग्जी का जाना ना केवल समाज का भारती राजनीती का पिलतु भारती जनता पार्टी परिवार की भी अपूर्णी अच्छती है मैं दिवंगत आत्मा की सांती की कामना करता हूँ परिवार की सदस्यों से भी वाच्चीत्वी है प्रदेश के अंदर अभी रात्री में या सुबह ही हमारी कैबिनेट के बैठक होगी सोक प्रस्ताव पारित होने के साथ ही मन्य कल्यान सिंग जी के प्रदेश के लिए देश के लिए भारती राजनीती के लिए लोगतांत्रिक मुल्यों के लिए के गए योगदान के प्रति जरधन जली देने के साथ ही प्रदेश में तीन दिन की राज्किय शोक और जिस दिन यानि पर्षों सहेकाल नरोरा में गंगाजी के तक पर अंतिन संस्कार की कारवाई संपन्न होगी यानि 23 अगस्त को प्रदेश के अंदर सारजनिक अवकाज गोशित रहेगा जिससे हर विक्ति अपनी दिवंगत नेता को स्रधांजली अर्पित कर सकें मैं प्रदेश सासन की और से भारत माता कैसे महन सपूत जोनने आम जन क्या कंसाओं के लिए संघर्षों से रह बना करके अपना जिवन समर्पित किया उन्हें बिनम्ब्र स्रधांजली अर्पित करता हूं अभी मान्य कल्यान सिंग जी की बहुत इक देह को लेकर के हम उनके आवास पे पहुंच रहे हैं कल प्राता आवास में फिर विदान भवन में और उसके प्रांट पार्टी कारेले में जो भी सुवेच्चों हंगे वे उन्हें स्रधांजली अर्पित करेंगे कल सायकाल यहां से अलेगड़ चलेंगे अलेगड़ वहां पर उनका बहुत इक देह को अलेगड़ की जनता का पारष ने उन्हें प्राप्त हुआ था वहां पर स्टेडियम में दिवस्था की जा रही है परसों पुर्वाहन में उनकी जो कर्म भूमि थी जनम भूमि थी अत्रोली वहां से अलेगड़ से अत्रोली में जाकर के जनता दर्शन के लिए उनका बहुत इक देह रखा जाएगा और उसके उप्रांद अब प्राहन में नरोडा में अंतिम संस्कार की कारवाई पुरे राच्किय सम्मान के साथ संपन्न होगा नई सौसर पर प्रदेश सासन की ओर से अमारे प्रदेश अध्यक जीवी साथ में है भरतिय जनता पार्टी परिवार की ओर से अपने दिवंगत नेता को बिनम्र सरधन्जली अर्फित करता हूं इस वर से दिवंगत आत्मा की सांति की कामना करता हूं संतप्त परिजनों की प्रती हम सब ने अपनी संबेदना प्यक्त की है और सभी लोग हर कारेकरता को पार्टी के प्रते एक सदस्य को इसंभल प्राप्त हो कि हम उनके बताएवे उन संघर्सों के रास्ते पर चल करके उत्तर प्रदेश के बारे में उन्होंने जो सपना देखा था उसको साकार करने में अपनी पूरी ताकत लगा दें